आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, आज हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे जिसमें गिवन है a student has measured the length of a wire equal to zero point zero five zero four five eight zero meters ठीक है? This value of length has the number of significant figures equal to तो हमें पता है सिग्निफिकेंट फिगर्स निकालने के लिए किसी भी नंबर में हमें कुछ रूल्स होते हैं, वो याद रखने पड़ेंगे। तो नंबर क्या है हमारे पास? Zero point zero four five eight zero ठीक है? मीटर। तो हमें पता है कि अगर ट्रेलिंग ज़ीरोज़ हो मतलब सॉरी अगर पहले ज़ीरोज़ होते हैं ठीक है? तो उन ज़ीरोज़ को हम लोग सिग्निफिकेंट फिगर्स में काउंट नहीं करते हैं। तो इसमें सिग्निफिकेंट फिगर कितनी हो गई? जितनी यहाँ पर नॉन ज़ीरो डिजिट्स हैं और प्लस अगर ट्रेलिंग ज़ीरोज़ होते हैं तो उन्हें भी काउंट किया जाता है, ठीक है? तो इसका मतलब ये वाला ज़ीरो भी काउंट किया जाएगा। तो यहाँ पे फोर फाइव एट ज़ीरो हमारी चार सिग्निफिकेंट फिगर्स हो गई। तो significant figures significant figures number of significant figures equals four ठीक है? और क्या क्या पता है हमें सिग्निफिकेंट फिगर्स के रूल्स के बारे में कि यहाँ पे अगर इनिशियल ज़ीरोज़ नहीं होते हैं तो four five eight zero let से ये है, और अगर यहाँ पे डॉट लगा हुआ है, इसका मतलब क्या है कि जितनी भी डिजिट्स हैं वो सारी सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं। अगर यहाँ पे फोर फाइव एट ज़ीरो लिखा है और डॉट नहीं लगा है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पे तीन सिग्निफिकेंट फिगर्स हैं, ठीक है? और यहाँ पे अगर दो नॉन ज़ीरो डिजिट के बीच में अगर एक ज़ीरो है तो यहाँ पे सारे डिजिट सिग्निफिकेंट फिगर्स होती हैं। तो बस ये सारे रूल्स होते हैं जो कि हमें याद रखने पड़ेंगे, ठीक है? तो ऑप्शंस पर आते हैं। फाइव डिजिट सही नहीं है, फोर डिजिट सही है, सिक्स सही नहीं है और नन ऑफ़ दीज भी सही नहीं है। तो बस यही करना था इस क्वेश्चन में। That's that's it, thank you and I hope you like the video.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।